सब्ट में राम राम का जे जे कार हो रहा है और हैं यहां भोजन सेवां निसुलक मिल रही हैं कियारा है थारिक तारेख आये हम दोग सब मषन हो रहा है सुबद कमें nego intensity फुली रहती है स Ellen आनंद का मैसुस हो रहा है जब से राम मंदिर का सुना है तब से दर्शन करने के लिए लालाय थे आप कहां से हैं सरम मतप्रदेश कटने से मस्ते परनाम दोस्तों हम अपका भाई आपका दोस्त गोलुसिन तो कैसे हैं आप सब आसा करते हैं आप सब अच्छे होंगे और दोस्तों हम भी मुवस्त हैं दोस्तों अभी हम प्रभुु स्रीराम जी के नगरी अयोंध्या में मौझूद है दोस्तों आप सब देख सकते हैं पासी में मंदीर है जो है कि और ये सभी भक्त लोग स्रीराम जी से दरशन करने के लिए लाइन में लगे हुए चलिए लोगों से बात करते हैं जैस्रीराम कहां से हैं आप जिवरंदावन से अच्छा दर्सन हुआ भगवां में लुए हुए उठी से लाइन में लगे हुए हैं बस आला ओंटे से लाइन थो बहुत ही बारा मतलब यह लगा हुआ है जी लेकिन क्या करें राम के आगे राम कि दर्शन के आगे कोई लाइन वाइन नहीं जितना भी हो जगे काम दर्शन के लिए खड़े हुए हैं अच्छा यहां प्यां के कैसा लग रहा है बहुत आनंद का मैसूस हो रहा है जब से राम मंदिर का सुना है तब से दर्शन करने के लिए लालाय थे अब यहां करके बहुत सुन्दर बहुत सुन्दर मंदिर को यहां बदलाव हर किसी की बोलने का रहने का हर चीज का ढब अलग हो गया है बिल्कुर राम मैं हो गया है हर सब्द में राम राम का जे जेकार हो रहा है और यहां भोजन निसुलक हर सेवा निसुलक मिल रही है हम 11 तारिक से आये हैं हमी कोई तकलीप नहीं हो रही है हम लोग सब मसत है बड़ा ही अनंदा रहा है बहुत ही अनंदा रहा है कटनी मद्द प्रदेश के हैं तो दोस्तों आप देख सकते हैं बहुत ही जादा भीर हो चुका दोस्तों यह मंद्द आप अगर दरसरद गरने आ रहे हैं यहां पे तो सुबह सात बजे से जो है कि 11 बजे तक मंदिर खुली रहती है और फिर दो बजे से लेकर साम साथ बजे तक खुली रहेगी यह मंदिर दोस्तों आप इस बीच में दरसन कर सकते हैं दोस्तों बीच में दो तीन घंटा बंद था तो देख सकते हैं बंद होने कारण इतना जादा यहां पे भीर हो गया बहुत ही लंबा लाइन लग चुका है दोस्तों यह सभी लोग धीरे-धीरे करके दोस्तों तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के जय स्री राम